प्रेस के मित्रों तो कहते हैं, मगर आप हमारी बात नहीं उठाते हो टीवी पे प्यार दे रहे हैं, बहुत मुहबद दे रहे हैं सब जगे, लाखों लोग आ रहे हैं ये टीवी वाले अतना दिखाते नहीं है मगर नदी सी है रोज साड़े पाँच बजे बनना था सालों पढ़ाई की सपना देखा था कम्प्यूटर एंजिनियर बनेंगे आज मजदूरी कर रहे हैं कोई कहता है डॉक्टर बनना था शिक्षा के पैसे दिये किसी प्राइवेट इंस्टिटूशन को लाखों रुपे दिये आज उबर की गाड़ी चलनी पड़ रही है सुनकर काफी दुख होता है यहाँ पे मौर्बी की ट्राइजिडी हुई उस समय पत्रकारों ने पूछा मुझसे इसके बारे में आप क्या सोचते हो और मैंने बोला देखिए एक सो पचास लोग लोगों की मृत्य हुई है यह राजनेतिक बुद्दा नहीं है इस पे मैं बोलूँगा नहीं मगर सवाल उठता है आज उठता है जिन्हों ने ये काम किया उनके खिलाफ कोई भी कारोई नहीं कोई F.I.R. नहीं BJP के साथ उनका अच्छा रिस्ता है तो उनका कुछ नहीं होगा क्या प्रेस के मित्रों तो कहते हैं मगर आप हमारी बात नहीं उठाते हो टीवी पे देखो मुस्कुरा रहे हैं पीछे से रिमोट कंट्रोल है इनकी गलती नहीं है वैसे ये कोशिश करते हैं मगर इनके जो मालिक हैं इनको देखो ऐसे कर रहे हैं देखो ऐसे कर रहे हैं सब्तर दिन पहले कन्या कुमारी से हमने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की और अब हम महराश्ट्रा से मध्यप्रदेश में घुस रहे हैं यात्रा स्रीनगर तक जाएगे और स्रीनगर में हमारा जो तिरंगा जंडा है उसे वो यात्रा लहराएगे तक्रीबन तीन हजार पाँच सो किलोमेटर की यात्रा है 120 दिन 125 दिन लगने चाहिए पैदल यात्रा है बहुत सीखने को मिल रहा है युवाओं से बादशीत हो रही है किसानों से, मजदूरों से छोटे वियापारियों से जो स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाते हैं उनसे बात हो रही है प्यार दे रहे हैं बहुत महबद दे रहे हैं सब जगे लाखों लोग आ रहे हैं ये टीवी वाले अतना दिखाते नहीं है मगर नदी सी है रोज साड़े पांच बजाए लोग आते हैं छे बजे हम शुरू करते हैं आठ बरे आठ बजे रात को साड़े साथ बजे रात को यातरा खत्म होती है अजीब सी बात है थकान बिलकुल ने होती बिलकुल ने क्योंकि पुरी की पुरी शक्ति, जन्ता की शक्ति हमारी मदद कर रही है दुख इस बात का है कि यह यात्रा गुजराच से नहीं निकली बड़ी खुशी हो रही है मगर दुख भी लग रहा है युवाओं से बात करते हैं हजारों युवाओं से मैंने बातचीत की है हर पांच त्यास मिनट कोई युवा आता है अपने सपने के बारे में मुझे बताता है कोई कहता है इंजिनियर बनना था सालों पढ़ाई की सपना देखा था कम्प्यूटर एंजिनियर बनेंगे आज मजदूरी कर रहे है कोई कहता है डॉक्टर बनना था शिक्षा के पैसे दिये किसी प्राइविट इंस्टिट्यूशन को लाखों रुपे दिये आज उबर की गाड़ी चलनी पढ़ रही है पीट्सा डिलेवर करना पढ़ रहा है किसान से बात करो सवाल पूछते है राहूल जी हमें बात समझ नहीं आती हिंदूस्तान के तीन चार अरब पती लाखों करोड रुपे करजा लेते हैं और फिर हिंदूस्तान के सबसे अमीर लोगों का करजा माफ हो जाता है हमने क्या गल्ती की हम पचास हजार रुपे का करजा लेते हैं एक लाक रुपे का करजा लेते हैं हमारा करजा कभी माफ क्यों नहीं होता उन्हें जब वो कर्जा वापस नहीं देते तो उसे वो सरकार नौन पर्फर्मिंग एसेट कहती है उनके खिलाब कोई कारवाई नहीं होती मगर जब किसान पचास हजार रुपए कर्जा लेता है वापिस नहीं देता उसे नॉन पर्फर्मिंग एसेट नहीं कहला जाता है उसे डिफॉल्टर कहला जाता है ये सवाल किसान पूछ रहे हैं प्रधान मंत्री बीमा योजना में पैसा डालते हैं तुफान आता है बारिश होती है खेत बरबाद हो जाता है एक रुपिया नहीं मिलता फोन लगाते रहते हैं नंबर से कोई जवाब नहीं देता मेल भेजते रहते हैं इंटरनेट पे मेल भेजते रहते हैं कोई जवाब नहीं मिलता ये सब सुनकर काफी दुख होता है यहाँ पे मौरबी की ट्राजडी हुई उस समय पत्रकारों ने पूछा मुझसे इसके बारे में आप क्या सोचते हो और मैंने बोला देखिए 150 लोग लोगों की मृत्य हुई है यह राजनेतिक बुद्दा नहीं है इस पे मैं बोलूँगा नहीं मगर सवाल उठता है आज उठता है जिन्होंने ये काम किया उनके खिलाफ कोई भी कारवाई नहीं कोई F.I.R. नहीं बी जे पी के साथ उनका अच्छा रिस्ता है तो उनका कुछ नहीं होगा क्या चोकीदारों को पकड़ लिया अंदर कर दिया मगर जो सच्चे लों हैं जो जिम्हेदार हैं उनके खिलाफ कुछ नहीं और ये गुजरात जवापका प्रदेश है स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री का ये सेंटर है ये आपकी रीड के हड़ी है ये जो छोटी कंपनीज हैं मिडल साइज कंपनीज है और आपके लोग सिरफ गुजरात में नहीं चलाते हैं पूरे हिंदुस्तान में आप लोग इनको चलाते हो यही तो देश को रोजगार देती हैं ये जो अरब पती हैं दो तीन ये रोजगार नहीं देते हैं जो छोटे बिजनसेज हैं मिडल साइज बिजनसेज हैं वो रोजगार देते थे क्या हुआ सरकार ने नोट बंदी की आप से कहा था काला धन मिटा देंगे काला धन नहीं मिटा मगर सारे के सारे स्मॉल और मीडियम बिजनसेज बंद हो गए फिर गलत जी एस्टी लागू की पाँच अलग अलग टैक्स हर महीने फॉर्म भरो जो बचे थे वो भी खतम हो गए रास्ता साफ करना था अरब पतियों के लिए रास्ता साफ करना था कॉरोना के समय भी वो ही किया मुझे याद है हिंदुस्तान के मजदूर किसी ने किसी पत्रकार में मुझे पूछा कि आप दो हजार किलोमेटर चले हो मैंने उससे कहा देखिए ये कोई बड़ी बात नहीं है हिंदुस्तान का हर मजदूर ये दो हजार किलोमेटर चला था भूका चला था तो ये कोई बड़ी बात नहीं है मगर जब उस मजदूर को सरकार के जरूरत थे हिंदुस्तान के सरकार ने गुजराद के सरकार ने उनकी मदद नहीं की और जब वो मजदूर सड़क पे गिर रहे थे, मर रहे थे उसी समय पीजेपी की सरकार ने हिंदुस्तान के सबसे अमीर अरबपतियों का लाखों करोर रुपे कर्जा माफ किया जो स्मॉलर मीडियम बिजनस चलाते थे वो चिला रहे थे हम बरबात हो गए नोट बंदी हुई, गलत जीएस्टी लाग हुई, उसके बाद कोविड आया मदद नहीं की सपोर्ट नहीं दी ये पॉलिसिया नहीं है ये नोट बंदी ये जीएस्टी कोविड में जो एनों नहीं किया ये पॉलिसिया नहीं है ये किसानों के खिलाफ मजदूरों के खिलाफ छोटे वियापारियों के खिलाफ स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने बालों के खिलाफ ये हतियान है इनको खत्म करने के हतियार है और जो हिंदुस्तान के दो तीन बड़े अरब पती हैं ज़नको आप जानते हो उनके लिए रास्ता साफ करने के हत्यार है वो कोई भी बिजनेस चलाना चाहें चला सकते हैं जो भी करना चाहते हैं टेलेकॉम बिजनेस करना है तो टेलेकॉम में घुज जाएंगे एरपॉर्ट में घुज जाएंगे पॉर्ट में घुज जाएंगे infrastructure खेती जो भी ये करना चाहते है grocery stores जो भी करना चाहते कर सकते हैं जो भी सपना देखना चाहते हैं देख सकते हैं मगर अगर हिंदुस्तान का युवा सपना देखना चाहता है इंजिनियर बनना चाहता है तो पहले आप private institution ने जाईए लाकों उपे दीजिए महंगाई सही है और उसके बाद इंजिनियर मत बने ये मजदूरी कीजिए आज इस देश में युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता 45 साल में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है गुझरात में बाकी हिंदुस्तान में पहले जो गरीब लोग हुआ करते थे public सेक्टर में उनको नौक्री मिल जाती थी आज पूरा का पूरा public सेक्टर प्राइबटाइज हो रहा है railways को प्राइबटाइज कर रहा है oil companies को privatize किया जा रहा है और किसको दिया जा रहा है उन्हीं दो तीन हुद्योग पतियों यह आपकी पुंजी है यह आपका धन है पब्लिक सेक्टर में आपको रोजगार नहीं मिल सकता सरकार में लाखों पोजिशन खाली है तो आप एक तरफ बेरोजगारी तो सहते हो दूसरी तरफ महेंगाई यूपीए के समय पेट्रोल साट रुपे का होता था आज सो रुपे से जादा का है ग्यास सिलिंडर चार सो रुपे का था आज कितने का है 1100 रुपे का है दो हिंदुस्तान बन रहे हैं एक अरब पतियों का वो जो भी सपना देखना चाहते हैं देख सकते हैं और दूसरा हिंदुस्तान की गरीब जनता का किसानों का मज़दूरों का छोटे वियाप्यारियों का हमें दो हिंदुस्तान नहीं चाहिए हमें एक हिंदुस्तान चाहिए नियाय का हिंदुस्तान चाहिए और भारत जोड़ो हम जो शुरू किये है उसके पीछे सोच आपकी है गुजरात की है महात्मा गांधी जी की है कि हमारी ये नई चीज नहीं कर रहे हैं रास्ता हमें गुजुरात में दिखाया था महात्मा गांधी जी ने दिखाया था सदार पटेल जी ने दिखाया था आप से ही सीख के हम ये तपस्या कर रहे हैं जनता की आवाज सुन रहे हैं, साथ आठ घंटे हम चलते हैं, हम कुछ बोलते नहीं हैं, किसानों की बात सुनते हैं, युवाओं की बात सुनते हैं, गले लगते हैं उनसे, मजदूनों से, और साथ आठ घंटे चलने के बाद, कभी दस ग्यारा घंटे हो जाते हैं, हम पंदरा मिनट अपनी बात रखते हैं,